हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा Laravel course से रिलेटेड फोर्थ tutorial है और इस वीडियो कोर्स में आप सीखने वाले हैं लारावेल के प्रोजेक्ट फोल्डर्स के बारे में और फाइल के स्ट्रक्चर के बारे में। देखिए, इसे पिछली वीडियो में हमने लारावेल को इंस्टॉल किया था और वहां पे हमने देखा था कि बहुत सारे फोल्डर्स, फाइल्स और पैकेजेस इंस्टॉल हो गए थे। तो उन सारे फोल्डर्स और फाइल्स के बारे में हम इसी वीडियो में डिटेल में समझने वाले हैं। देखिए, जैसे कि अभी हमारा बिगनर लेवल है, तो उस लेवल के हिसाब से हमें सबसे पहले पांच फोल्डर्स के बारे में डिटेल नॉलेज होनी चाहिए। वो पांच फोल्डर कौन से हैं? सबसे पहला फोल्डर है यहाँ पर मॉडल फोल्डर। देखिए, जैसे मैंने आपको लारावेल की फर्स्ट वीडियो में बताया था कि लारावेल जो है एक एमवीसी पैटर्न को फॉलो करता है, जिसमें एम का मतलब होता है मॉडल, सी का मतलब कंट्रोलर और वी का मतलब व्यू। तो जो हमारा सबसे पहला फोल्डर होता है, मतलब कि मॉडल फोल्डर, उसके अंदर आती है हमारी डाटाबेस से रिलेटेड फाइल। मतलब कि जो भी हमें डाटाबेस से रिलेटेड काम करना है, सीक्वल की क्वेरीज लिखनी है, उसको हम मॉडल फोल्डर के अंदर यहाँ पर ऐड करते हैं। इसके बाद आते हैं हमारे कंट्रोलर से रिलेटेड फोल्डर। देखिए, इस फोल्डर के अंदर हमारे पास यहाँ पे हम काम करते हैं अपने बिजनेस लॉजिक्स का, मतलब कि जो भी हमने अपनी प्रोग्रामिंग में लॉजिक्स बनाने होते हैं उससे रिलेटेड फाइल्स को हम कंट्रोलर के अंदर ही सेव करते हैं। इसके अंदर एक दूसरा काम और भी होता है। देखिए, यूजर जो अब किसी पेज की यहाँ पर असेस हमारे से डिमांड करता है, तो हम यहाँ पर ये भी देखते हैं कि उस पेज में डाटाबेस से क्या क्वेरीज लेकर आनी है। तो यहाँ पर कंट्रोलर जो है एक कॉल मॉडल को भी करता है और इसी तरह हमारे यहाँ पर एचटीएमएल की फाइल को भी यहाँ पर कॉल करता है। इसके बाद आता है हमारा व्यू फोल्डर, जिसके अंदर आती है हमारी सारी एचटीएमएल से रिलेटेड फाइल्स। मतलब कि जो भी हमने वेबसाइट की लुक पे काम करना है, जो भी हमारा काम होना है एचटीएमएल के अंदर, वो सारी एचटीएमएल की फाइल्स हमारे को व्यू फोल्डर के अंदर सेव करनी होती हैं। इसके बाद हमारा आता है फोर्थ फोल्डर, जिसका नाम है राउटिंग फोल्डर। इस फोल्डर के अंदर आती है हमारी सारी यूआरएल डिफाइनिंग से रिलेटेड फाइल्स। देखिए, जब भी हम लारावेल के अंदर काम करते हैं तो काम को स्टार्ट करने से पहले हमारे को यहाँ पर बनानी होती हैं कुछ राउटिंग की फाइल्स। राउटिंग के अंदर हम यहाँ पे बताते हैं कि किस फाइल को ओपन करने के लिए कौन सा यूआरएल यहाँ पर हम क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले यूआरएल क्रिएट होता है, उसके बाद ही उसकी एचटीएमएल का काम, कंट्रोलर का काम और मॉडल का काम शुरू होता है। और इस टॉपिक को भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूँ, राउटिंग टॉपिक को। इसके बाद आता है हमारा एसेट से रिलेटेड फोल्डर। देखिए, हमारी वेबसाइट में सिर्फ एचटीएमएल और डाटाबेस से रिलेटेड काम ही नहीं होते हैं, वहां पर हमारे को यहाँ पर लगानी होती हैं कुछ इमेजेस, फॉन्ट्स, म्यूजिक की फाइल्स और यहाँ पर वीडियो की फाइल्स। तो वो सारी आती है हमारी एसेट फोल्डर के अंदर। और इसी सेम फोल्डर के अंदर हमारे को यहाँ पर अपनी दो इंपॉर्टेंट फाइल्स और भी रखनी होती हैं, जो होती हैं सीएसएस की फाइल और जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड फाइल्स। यहाँ पर मैं आपको एक चीज और भी बताना चाहता हूँ, जो हमारा ये एसेट फोल्डर होता है लारावेल के अंदर, इसको हम एसेट फोल्डर नहीं कहते हैं, इसको हम बोलते हैं पब्लिक फोल्डर। तो ये बेसिक मेन पांच फोल्डर्स होते हैं जिसके अंदर हमारी सारी लारावेल से रिलेटेड फाइल्स आती हैं।
और लारावेल के अंदर सिर्फ ये पांच फोल्डर्स ही नहीं होते हैं, इसके अलावा भी कई फोल्डर्स और फाइल्स होती हैं जिनको हम अपनी आगे आने वाली वीडियोस में डिटेल में समझेंगे। अभी के लिए जो आपका बिगनर लेवल है उसमें ये पांच फोल्डर्स ही हमारे मेन काम में आने वाले हैं। तो ये मैं आपको यहाँ पर वी एस कोड एडिटर को ओपन करके ये फोल्डर्स और फाइल्स भी दिखा देता हूँ जिसमें हमारा मेन काम होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना वी एस कोड एडिटर ओपन कर लिया है। इसी सेम एडिटर को मैंने आपको पिछली वीडियो में इंस्टॉल भी करना सिखाया था। अब देखिए यहाँ पर हमारे को वही प्रोजेक्ट ओपन करना है लारावेल का जिसको हमने अपनी पिछली वीडियो में इंस्टॉल किया था। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे जाऊँगा फाइल में और इसके बाद मुझे जाना है ओपन फोल्डर में। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हमारा मेन फोल्डर है जिसका नाम है फर्स्ट प्रोजेक्ट। इसी लारावेल प्रोजेक्ट को हमने पिछली वीडियो में इंस्टॉल करना सीखा था। अब मैं यहाँ पर जाता हूँ और सिलेक्ट फोल्डर करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारा फोल्डर यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कितने सारे यहाँ पर फोल्डर्स भी हैं इसके अंदर और यहाँ पर कुछ फाइल्स भी आपको दिख रही हैं। तो इसमें से अभी के लिए मैंने आपको बताई कि हमारे मेन फाइव फोल्डर्स हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर हमारा कंट्रोलर का फोल्डर और मॉडल का फोल्डर कहाँ पर आता है। तो देखिए हम सबसे ऊपर वाले फोल्डर में जाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ ऐप, इसको मैंने ओपन किया और यहाँ पर हमारे पास एक फोल्डर आता है HTTP। मैं इसको ओपन करता हूँ और इसी के अंदर आता है हमारा कंट्रोलर का फोल्डर। जैसे ही लिखा हुआ कंट्रोलर्स, इसी के अंदर हमारी सारी फाइल्स आती हैं कंट्रोलर से रिलेटेड। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक कंट्रोलर की फाइल ऑलरेडी बनी हुई है, तो यहीं पर हमारी सारी कंट्रोलर से रिलेटेड फाइल्स आती हैं। तो मेन फोल्डर है ऐप, उसके अंदर HTTP, उसके अंदर है कंट्रोलर्स। मैं इस फोल्डर को यहाँ पर क्लोज करता हूँ और यहीं पर ऐप फोल्डर के अंदर ही हमारा दूसरा फोल्डर भी होता है जिसका नाम है मॉडल्स, जिसके अंदर हम सारा डाटाबेस से रिलेटेड काम करते हैं। देखिए यहाँ पर ऑलरेडी एक फाइल बनी हुई है user.php, तो इसी के अंदर हमारी सारी डाटाबेस से रिलेटेड फाइल्स यहीं पर रखते हैं हम। अब इस फोल्डर को भी मैं बंद कर देता हूँ। अब इसके बाद हम देखते हैं कि हमारी व्यूज से रिलेटेड फाइल कहाँ पर आती हैं। तो देखिए उसके लिए मेरे को यहाँ पर जाना है रिसोर्सेज में। मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर देखिए हमारा एक फोल्डर है जिसका नाम है व्यूज। इसी फोल्डर के अंदर हमारी सारी HTML से रिलेटेड फाइल्स आती हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी एक फाइल बनी हुई है जिसका नाम है welcome.blade.php। देखिए पिछली वीडियो में जब मैंने आपको लारावेल का प्रोजेक्ट को यहाँ पर रन करके दिखाया था ब्राउजर में, तो वहां पर सबसे पहली जो फाइल ओपन हो रही थी वो यही सेम फाइल थी welcome.blade.php। तो जितना भी HTML से रिलेटेड काम होता है हम उसको इसी फोल्डर के अंदर रखते हैं। इसके बाद आती है हमारी यहाँ पर एसेट से रिलेटेड फाइल, उसको हम इस पब्लिक फोल्डर के अंदर यहाँ पर प्लेस करते हैं। ये देखिए यहाँ पर कुछ ऐसी फाइल्स पड़ी हैं जिसको हम रूट में रखते हैं, जैसे .sdss files, Index dot P H P file, ये सबसे मेन फाइल है जो सबसे पहले लारावल का प्रोजेक्ट जब हम रन करते हैं तो यही फाइल रन होती है। इसके अंदर जाके हमें कोई कोड करना नहीं होता, बस इसको एज इट इज यहाँ पर रखना होता है। इसके साथ यहाँ पे देख रहे हैं जैसे एक होती है robots dot T X T file, तो यहीं पर हमारी सारी इमेजेस से रिलेटेड फाइल्स, म्यूजिक, वीडियो से रिलेटेड फाइल्स, फॉन्ट्स, CSS और जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड फाइल्स सारी हम इसी फोल्डर के अंदर रखते हैं जिसका नाम है पब्लिक। अब मैं इस फोल्डर को यहाँ पे बंद करता हूँ। देखिए CSS और जावास्क्रिप्ट से रिलेटेड फाइल्स हम यहाँ पर भी रख सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं रिसोर्सेज के अंदर भी दो फोल्डर बने हुए हैं, जावास्क्रिप्ट और CSS। मगर यहाँ पर हम सिर्फ वही फाइल्स रखते हैं जिसको हमें यूजर को नहीं दिखाना होता, जैसे एडमिन से रिलेटेड फाइल्स वगैरह होगी यहीं पर हम रख सकते हैं, मगर सारी CSS से रिलेटेड फाइल्स हम इसी फोल्डर के अंदर रखेंगे जिसका नाम है पब्लिक। अब इसके बाद मैं आपको फिफ्थ फोल्डर दिखाता हूँ जो सबसे मेन फोल्डर होता है जिसके अंदर हम राउट्स बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर राउट से रिलेटेड एक फोल्डर है, मैं इसको ओपन करता हूँ और देखिए इसी के अंदर हमारी सारी राउट से रिलेटेड फाइल्स आती हैं। सबसे मेन फाइल होती है जिसका नाम होता है वेब डॉट पी एच पी, मतलब कि वेबसाइट के अंदर जितने भी पेजेस बनने वाले हैं उन सब का यूआरएल हम इसी फाइल के अंदर डिफाइन करते हैं। यहाँ पर कुछ और भी फाइल्स होती हैं जैसे कि है यहाँ पर A P I dot P H P files. देखिए फ्यूचर में जब मैं आपको यहाँ पर लारावेल के अंदर ए पी आईज को क्रिएट करना सिखाऊंगा तब हम इसी फाइल का यूज करेंगे। उसके भी राउट्स बनते हैं, उसको हमें इस फाइल के अंदर ही डिफाइन करना होता है। तो अभी के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में जो देखने वाले हैं वो है वेब डॉट पी एच पी की फाइल। तो ये थे हमारे सारे मेन पांच फोल्डर्स। इसके अलावा भी कुछ फोल्डर्स हैं तो उनको भी यहाँ पर मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ। देखिए हमारा एक फोल्डर है यहाँ पे कॉन्फ़िग। कॉन्फ़िग के अंदर हमारी जितनी भी फाइल्स होती हैं वहाँ पर हम कॉन्फ़िगरेशंस करते हैं वेबसाइट की। जैसे कि हमें जो भी वेबसाइट के अंदर डाटाबेस लगाना है तो उससे रिलेटेड फाइल होती है database dot P H P. Caching करनी है तो यहाँ पे एक फाइल है caching dot P H P. Authentication लगानी है तो यहाँ पे फाइल है आउट डॉट पी एच पी। इसी तरह यहाँ पर बहुत सारी फाइल्स हैं जिसको अब आगे आने वाली वीडियोस में हम डिटेल में समझेंगे। तो अभी के लिए ये फोल्डर हमारा मेन फोल्डर नहीं है। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक फोल्डर होता है जिसका नाम होता है स्टोरेज। इसके अंदर जब भी हम अपनी वेबसाइट पे काम करते हैं तो यहाँ पर कुछ लॉग्स फाइल बनती रहती हैं जो कैशिंग करने का काम करती हैं, तो वो सारी इसी फोल्डर के अंदर आके बनती हैं जिसको अब आगे आने वाली वीडियोस में भी हम डिटेल में समझेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक है टेस्ट फोल्डर, जिसके अंदर हम यहाँ पर अपनी लारावेल से रिलेटेड जितने भी टेस्ट करना चाहते हैं, यूनिट टेस्टिंग वगैरह, तो उससे रिलेटेड हम फाइल्स यहीं पर रखते हैं। इसको भी हम आगे आने वाली एडवांस लारावेल के अंदर समझेंगे। जब हमारी वेब सीरीज खत्म होने वाली होगी तब मैं इस फोल्डर को आपको समझाऊंगा। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे लास्ट फोल्डर होता है जिसको हम कहते हैं वेंडर फोल्डर। देखिए हम अपने लारावेल प्रोजेक्ट के अंदर जो भी यहाँ पर पैकेजेस इंस्टॉल करते हैं वो सारे पैकेजेस इसी फोल्डर के अंदर यहाँ पर आकर इंस्टॉल होते हैं। तो जैसे अगर आपको कोई पेमेंट गेटवे लगाना है थर्ड पार्टी का या फिर कोई लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है, वो ऑटोमेटिकली इसी फोल्डर के अंदर आकर सेव होती है। और ये सब काम करता कौन है? ये करता है हमारा कंपोजर। कंपोजर की हेल्प से जब भी हम कोई कमांड लेकर कोई पैकेज इंस्टॉल करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो इसी फोल्डर के अंदर आकर इंस्टॉल होता है।
तो यहाँ पर मैंने आपको मेन जितने पांच फोल्डर्स हैं उनके बारे में डिटेल में बता दिया, जिसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो से समझने वाले हैं, तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.